हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिस सेट 75 लेके आए हैं। तो आज हम इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट लेके आए हैं और इसमें हम प्रत्येक टॉपिक से एक एक प्रश्न को लेके आए हैं। इसको हम विद कॉन्सेप्ट के साथ समझेंगे। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा आपके एग्जाम के लिए ये सारे प्रश्न बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। क्वेश्चन देखिए, जिस तरह हम लोग मैथ में क्वेश्चन को पढ़ते हैं, समझते हैं, उसके बाद ही बनाते हैं, उसी तरह इंग्लिश में भी पहले क्वेश्चन को पढ़ना है, क्वेश्चन का क्या आ रहा है उसके बाद बनाना है, ठीक है। पहले हम पढ़ देते हैं कि select the most appropriate antonym of the given word. Antonym यानी कि उल्टा शब्द आपको बताना है। इंग्लिश में हम लोग पढ़ते हैं opposite word, एंटोनिम यानी उल्टा शब्द, और हिंदी में वही उल्टा शब्द, इंग्लिश में एंटोनिम। तो एंटोनिम सिनोनिम इंग्लिश में पढ़ते हैं, हिंदी में उल्टा शब्द पर्यायवाची शब्द वही होता है। तो आपको बताना है यहाँ पे वर्ड है मैन्युफैक्चर। मैन्युफैक्चर का आपको एंटोनिम बताना है, उल्टा बताना है, इसका उल्टा क्या होगा मैन्युफैक्चर का। तो मैन्युफैक्चर का मतलब पहले जानेंगे क्या होता है तब ना इसका उल्टा बनाएंगे हम लोग। इसका मतलब होता है मैन्युफैक्चर का मतलब ना कोई चीज़ मैन्युफैक्चर कर रहा है नहीं तैयार कर रहा है, इसका मतलब होता है तैयार करना या बनाना, तैयार करना या बनाना, मैन्युफैक्चर का मतलब। अब उसके बाद ऑप्शन में देखिए क्या क्या दिया हुआ है। ऑप्शन में जो है उसका भी अर्थ अगर मालूम रहेगा तब ये बनेगा, नहीं तो नहीं बनने वाला। इंग्लिश में होता है वर्ड पे पकड़ रहेगा तब बनेगा। यहाँ पे बिल्ड है, उसके बाद प्रोड्यूस है, फैब्रिकेट है, उसके बाद डिस्ट्रॉय है। तो मैन्युफैक्चर का अपोजिट आपको बताना है। बता दे बिल्ड, बिल्ड मतलब ये होता है ना कोई मतलब बिल्ड बना रहा है, बिल्डर, बिल्डर जो घर बनाने वाला। तो बिल्ड का भी एक तरह का मतलब देखिएगा बनाना ही होता है। प्रोड्यूस का मतलब भी एक तरह बनाना ही होता है, और फैब्रिकेट का मतलब भी होता है बनाना है, तैयार करना। ये तीनों मैन्युफैक्चर का ही सिनोनिम है। लेकिन ये डिस्ट्रॉय जो है, डिस्ट्रॉय मतलब होता है नष्ट करना, डिस्ट्रॉय का अर्थ होता है नष्ट करना। तो मैन्युफैक्चर का अपोजिट क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय। इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो आप लोग इसे याद रखना है, ठीक है। तो हम यहाँ क्या समझे कि मैन्युफैक्चर वर्ड का ही बिल्ड, प्रोड्यूस, फैब्रिकेट ये तीनों सिनोनिम है, तीनों का अर्थ सेम है, बनाना या तैयार करना। लेकिन डिस्ट्रॉय जो दिया हुआ है इसका मतलब होता है, अर्थ होता है नष्ट करना। तो मैन्युफैक्चर का अपोजिट डिस्ट्रॉय आएगा, आपको इसको याद रखना है। ये एंटोनिम से था। नेक्स्ट है select the one word substitute for the given group of words. इसमें हम लोग हिंदी में पढ़ते हैं ना, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, वही है इंग्लिश में one word substitute. Substitute sentence है वन हु कलेक्ट्स, कलेक्ट मतलब जमा करना, कलेक्ट्स कॉइन्स एज हॉबी, है ना। इसका मतलब होता है कि सिक्का को संग्रह करने वाला, कलेक्ट करने वाला, जमा करने वाला। सिक्का हम लोग कॉइन, कॉइन मतलब सिक्का को कलेक्ट यानी कि संग्रह, जमा करने वाला, सिक्का को जमा करने वाला, इसका मतलब होता है।
One who collects coins as hobby, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? जो व्यक्ति सिक्का को संग्रह करता है उसे हम लोग क्या बोलेंगे? ऑर्निथोलॉजिस्ट बोलेंगे या न्यूमिस्मेटिस्ट बोलेंगे या कार्डियोलॉजिस्ट बोलेंगे या डेंड्रोलॉजिस्ट बोलेंगे। इन सभी का हम मीनिंग बताएंगे, आप लोग ध्यान से सिर्फ समझते चलिएगा। तो one who collects coins as hobby, इसका मतलब होता है सिक्का को संग्रह करने वाला। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, न्यूमिस्मेटिस्ट। सिक्का को संग्रह करने वाले को बोलते हैं न्यूमिस्मेटिस्ट। इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। तो यहाँ तक तो हम समझ गए। उसके अलावा ऑप्शन में जो है उसे भी देख लेते हैं क्या, तो इसको हम मिटा देते हैं यहाँ पे। ऑप्शन ए में दिया ऑर्निथोलॉजिस्ट, ऑर्निथो, ऑर्निथो उड़ी, उड़ने का मतलब सेंस में आप लोग समझिएगा। ऑर्निथो उड़ गया तो यानी पक्षी, ऑर्निथोलॉजिस्ट में आता पक्षी विज्ञानी। क्या आता है? पक्षी विज्ञानी या पक्षी के अध्ययन करने वाला को ना ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी के अंतर्गत पक्षियों का अध्ययन किया जाता है, तो ऑर्निथोलॉजिस्ट मतलब होता है पक्षी विज्ञानी। उसके बाद आता है कार्डियोलॉजिस्ट, जो हृदय से संबंधित विशेषज्ञ होते हैं, हृदय रोग संबंधित विशेषज्ञ, उसे बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट, ये क्यों है। उसके बाद आता है डेंड्रोलॉजिस्ट, डेंड्रो, डेंड्रो का मतलब होता है झाड़ी, जो वृक्ष का जो अध्ययन, अध्ययन करता है इसे हम लोग बोलते हैं वृक्ष विज्ञानी। वृक्ष विज्ञानी जो झाड़ी वृक्ष का अध्ययन करता है उसे बोलते हैं डेंड्रोलॉजिस्ट। तो ये चारों को आपको याद रखना है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हम इसी तरह के प्रत्येक क्वेश्चन को हम जितने भी ऑप्शन में है उसको सारे प्रश्न को हम विस्तार से बताते चलेंगे, ताकि आप लोगों को एक क्वेश्चन के बदले चार पांच क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल सके और ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सके। तो यहाँ पे देखिए चूज द करेक्ट वन, आपको चूज करना है कि यहाँ खाली जगह पे क्या आएगा, फिल इन द ब्लैंक भरना है आपको। The students are not prepared, मतलब जो विद्यार्थी है वो तैयार नहीं है द एग्जामिनेशन, एग्जाम को देने के, देने के लिए वो तैयार विद्यार्थी नहीं है। तो यहाँ पे जो खाली जगह पे भरा जाएगा, क्या भरा जाएगा? To give, to take, to work, to listen. देखिए वर्क, देखिए विद्यार्थी का बात हो रहा है कि एग्जाम नहीं देने की बात हो तो वर्क होगा, ये तो नहीं होगा, लिसन होगा नहीं, ये तो, ये दोनों तो पहले आप छांटने के लिए कोशिश कीजिएगा। एग्जाम में अगर ऐसे आएगा ना तो पहले प्रश्न को मतलब ऑप्शन, चार ऑप्शन रहता है उसमें से अगर दो छट जाएगा तो आप बच्चा फिफ्टी फिफ्टी, फिफ्टी फिफ्टी में, अ, मतलब, अ, वैसे मारिएगा ना लग ही जाएगा सही में, लेकिन अगर चार ठो में अनटेगड़ी मारिएगा तो नहीं लगेगा। इसलिए आपको क्वेश्चन को पहले छ-, मतलब ऑप्शन को छांटने के लिए सीखना पड़ेगा। तो वर्क और लिसन का यहाँ पर कोई कमी नहीं है, तो ये दोनों पहले कट गया। अब बचा गिव और टेक, अब गिव और टू गिव होगा, टू टेक होगा, तो याद रखिएगा हमेशा। तो टू मतलब the students are not prepared the examination, तो यहाँ to take, to, to take the examination, तो यहाँ टू टेक आएगा। तो इसका मतलब हुआ कि छात्र परीक्षा देने के लिए तैयार नहीं है। इसका हिंदी होता है छात्र परीक्षा देने के लिए रेडी यानी कि तैयार नहीं है, छात्र परीक्षा देने के लिए तैयार नहीं है। इसका हिंदी हुआ the students are not prepared, prepared नहीं है, तैयार नहीं है, टू टेक द एग्जामिनेशन, या टू गिव नहीं लगा दीजिएगा, ठीक है, यहाँ टू टेक आएगा हमेशा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, टू टेक द एग्जामिनेशन। तो मुझे उम्मीद आप ये समझ गए होंगे। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये आ गया एक्टिव पैसिव। हम पहले ही बता दिए प्रत्येक टॉपिक से एक एक प्रश्न को लेके आए हैं, ठीक है, इसको आप समझिए। तो यहाँ कहता है कि select the option that expresses the given sentence in passive voice. ये जो सेंटेंस दिया हुआ है ये एक्टिव में है, इसको आपको पैसिव बनाना है। तो देखिए आपको वॉइस का भी जरूरत पड़ेगा क्योंकि उससे एक क्वेश्चन फिक्स रहेगा, ठीक है। हम इसका पहले सेंटेंस देखते हैं किस टेंस में है। तो subject is M R V four, तो ये प्रेजेंट इम्परफेक्ट टेंस में है। कौन सा टेंस का सेंटेंस है? Present imperfect, present imperfect tense का है ये, ठीक है। देखिए इसमें एक्टिव वॉइस में इसका स्ट्रक्चर होता है, एक्टिव वॉइस, एस एक्टिव एक्टिव भी देंगे ना, एक्टिव वॉइस स्ट्रक्चर होता है subject plus is am are plus V four plus verb का चौथा रूप ऑब्जेक्ट। तो एक्टिव वॉइस में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर है subject plus is am are plus V four plus object. जिस तरह मैं खा रहा हूँ, I am eating, मैं आम खा रहा हूँ, I am eating a mango, तो उसी तरह ये एक्टिव वॉइस का स्ट्रक्चर है वॉइस में। इसी का अगर पैसिव बनाएगा, पैसिव वॉइस, तो क्या होता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाता है, तो ऑब्जेक्ट पहले आ जाएगा, object plus is am are जैसे है वैसे रहेगा, इज एम आर, इसका पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर लिख रहे हैं, इज एम आर प्लस, अब यहाँ पे आएगा बीइंग, क्या बीइंग अलग से लगेगा, बीइंग, उसके बाद प्लस we थ्री, वर्ब का तीसरा रूप वी थ्री, पैसिव में तीसरा रूप रहता है, being plus V three plus by plus, तब ये सब्जेक्ट लास्ट में सब्जेक्ट लग जाएगा, इसमें उलट जाता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट की जगह आ जाता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की जगह आ जाता है। तो ये एक्टिव वॉइस का स्ट्रक्चर है और नीचे पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर लिखिए। आप क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन में क्या है कि his mother is staring at him. Staring मतलब होता है क्या पता है, इसका मतलब होता है घूरना। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, his mother is staring at him. तो देखिए इसका आपको बनाना है पैसिव वॉइस, क्या बनाना है, पैसिव वॉइस। तो his mother subject है यहाँ पे, इज वर्ब है, उसके बाद ये भी वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब, ये भी स्टेयरिंग मतलब क्या होता है घूरना, ये भी वर्ब है, एट हिम। तो इसका हमको पैसिव बनाना है तो क्या होता है, पैसिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो पहले ऑब्जेक्ट को लिखा जाता है। इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट है हिम। ये हिम पता है किसका ऑब्जेक्टिव केस है, तो ये ही का है, ही का ऑब्जेक्टिव केस हिम होता है। सी का क्या होता है? हर होता है। क्या होता है? हर होता है। दे का क्या होता है? दैम होता है। क्या होता है? दैम होता है, दैम, दैम होता है। ठीक है, ये सब आपको याद रखना है। तो यहाँ हिम है तो हिम का नॉमिनेटिव केस ही हो जाएगा, तो यहाँ पे केस भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो हिम है यहाँ पे ऑब्जेक्ट, तो अगर इसको सब्जेक्ट में लाएंगे तो ही हो जाएगा। ही मतलब हिम ऑब्जेक्टिव केस है, उसका नॉमिनेटिव केस ही होता है, हिम का ही होता है, तो सब्जेक्ट हो ऑब्जेक्ट हो गया प्लस उसके बाद क्या है स्ट्रक्चर में इज एम आर बीइंग, तो उसके बाद ही के साथ हमेशा इज आएगा, इज ही इज, उसके बाद बीइंग, ही इज बीइंग, उसके बाद भी थ्री था, भी थ्री है stay, steering, steering V four है, इसका अगर भी थ्री करना है तो ई डी लग जाएगा, stared, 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 he is being stared. उसके बाद एट है, एट लग जाएगा, एट, उसके बाद बाय होता है, और उसके बाद लास्ट में ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट क्या है? हिज मदर, हिज मदर, तो हिज मदर का हिज मदर ही रह जाएगा, हिज मदर। देखिए स्ट्रक्चर याद रहेगा तब ये सब बनेगा। तो ऐसा किसमें है? ही इज बीइंग, देखिए ही वाज होगा, वाज तो होगा ऐसा नहीं, प्रेजेंट इंपरफेक्ट वाज नहीं होता, इस, इसमें भी वाज है। पहले देखिए इसी तरह छांटने की कोशिश कीजिएगा, उसके बाद आप जो बचेगा तो उसमें अंतर है करेगा। पहले आप कंफर्म हो जाएगा पहले ये होगा कौन नहीं, तो ये दोनों तो होगा नहीं, हम कंफर्म है वाज वाला तो होगा नहीं। उसके बाद यहाँ इज स्टेयर्ड, इसमें बीइंग लगा नहीं है, अगर स्ट्रक्चर पता रहेगा तभी ये, अगर नहीं पता रहेगा तो फिर दोनों कंफ्यूज हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ इसमें बीइंग नहीं लगा तो ये भी नहीं होगा, तो केवल एक ही आंसर बचा ऑप्शन सी। तो he is being stared at his by his mother, तो इसका पैसिव वॉइस हो जाएगा। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप ये समझ गए होंगे, लेकिन आप लोग वॉइस को देख लीजिएगा, नरेशन को भी देख लीजिएगा, है ना, इससे क्वेश्चन पूछेंगे आपके एग्जाम में। क्वेश्चन इसमें कि select the synonym of the given word, इसका आपको पर्यायवाची शब्द हिंदी में हम लोग पढ़ते हैं तो वही N Y, N Y, N Y, N Y मतलब क्या होता है, इसका मतलब पहले जानना पड़ेगा तभी। एनॉय मतलब ना किसी को मतलब एक तरह का ना चिढ़ाना, चिढ़ाता है कोई चीज़ के नाम लेके और कुछ चिढ़ाना या सताना मान के चलिए ना, सताना चिढ़ाना एनॉय का मतलब होता है। तो इसी तरह के अर्थ वाले कौन से वर्ड हैं, ऑप्शन में दिया irritate, please, satisfy, achieve. Achieve मतलब होता है प्राप्त करना, है ना, कोई चीज़ अचीवमेंट होता है ना प्राप्त, अचीव मतलब होता है प्राप्त करना, सेटिस्फाई उसके बाद प्लीज, ये दोनों का मतलब क्या होता है? सेटिस्फाई, सेटिस्फाई मतलब, सेटिस्फाई मतलब होता है संतुष्ट करना, सेटिस्फाई मतलब क्या होता है? संतुष्ट करना, सेटिस्फाई हो गया, संतुष्ट हो गया, संतुष्ट करना। अब प्लीज मतलब होता है प्रसन्न होना। तो एक ही बचा इरिटेट, क्या बचा? इरिटेट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इरिटेट का मतलब भी होता है चिढ़ाना, इरिटेट का भी मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है चिढ़ाना, चिढ़ाना, इरिटेट और एनवाई दोनों का मीनिंग एक ही है ना, चिढ़ाना या सताना। तो हमको मीनिंग सेम वाला वर्ड को चूज करना था ना, इसलिए एनवाई का जो मीनिंग होगा वही इरिटेट का मीनिंग होगा ना। हमको बहुत इरिटेटिंग करता है, बहुत इरिटेट हमको करता है, मतलब चिढ़ा रहा सता रहा। तो प्लीज सेटिस्फाई अचीव नहीं होगा, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इरिटेट, एनवाई इरिटेट।
नेक्स्ट है सेलेक्ट द वन वर्ड, वही है substitute, substitute given group of word. The young one of a cow, जो काउ यानी गाय, गाय का बच्चा को हम लोग क्या बोलेंगे? गाय के बच्चा को, गाय के जो बेबी है, बेबीज, काउज बेबीज, गाय के बच्चा को क्या हम लोग बोलते हैं? गाय के बच्चा को फॉल, कब, काफ, लंब। काल्फ नहीं पड़िएगा इसको, काफ। गाय को बच्चा को काफ बोला जाता है, क्या? काफ। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा काफ। गाय के बच्चा को काफ पढ़ा जाता है, तो इसको आपको याद रखना है। इसके अलावे जो ऑप्शन है उसे भी देख लीजिए। फॉल, फॉल ये घोड़ा का बच्चा को बोला जाता है, घोड़ा का बच्चा, घोड़ा को बच्चा को बोलता है फॉल, फॉल। कब ये शेर का बच्चा को, शावक, पशु शावक, शेर का बच्चा। उसके बाद लंब ये भेड़िया का बच्चा, सिप, सिप बेबीज, भेड़िया का बच्चा को लंब है ना, बच्चे को। तो ये देखिए घोड़ा का बच्चा फॉल, कब, शेर का बच्चा, भेड़िया का बच्चा लंब और काफ ये गाय का बच्चा, ये सबको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है one who knows many language, जो बहुत सारे लैंग्वेज को जानता है, यानी एक से अधिक लैंग्वेज को जानने वाले को, व्यक्ति को हम लोग क्या बोलते हैं? ट्रांसलेटर बोलते हैं, पॉलीग्लोट बोलते हैं, लिंग्विस्ट बोलते हैं, फोनेटिशियन बोलते हैं। फोनेटिशियन होता है ध्वनि वैज्ञानिक, ध्वनि वैज्ञानिक फोनेटिशियन। लिंग्विस्ट मतलब होता है भाषाविद, लिंग्विस्ट मतलब होता है भाषाविद, क्या होता है? भाषाविद। तो पॉलीग्लोट, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पॉलीग्लोट। जो एक से अधिक भाषा को जानता है उसे बोलते हैं पॉलीग्लोट। ट्रांसलेटर मतलब जानवे करते हैं जो ट्रांसलेट करता है, तो पॉलीग्लोट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि one who knows many language, मैंने जो एक से अधिक भाषा को जानता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? पॉलीग्लोट। क्या? पॉलीग्लोट। नेक्स्ट है रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड, इनमें से आपको बताने कौन सा जो वर्ड है वो गलत है, गलत वर्ड को चूज करना है। उसी तरह करेक्टली पूछेगा यानी सही वर्ड को चूज करना, इनकरेक्टली पूछेगा तो गलत वर्ड को चूज करना है। तो यहाँ पे रॉन्गली वर्ड यानी कि गलत वर्ड को आपको चूज करना है। ग्लैमरस, ग्लैमरस मतलब होता है आकर्षक, नहीं ग्लैमरस आकर्षक। तो ग्लैमरस का स्पेलिंग देख लीजिए, G L A M M O R O U S, glamorous सही है, इसका स्पेलिंग भी सही है, ये सही वर्ड है। गारंटी, गारंटी समझ में करते हैं, G U A R A N T double E. देखिए गारंटी का स्पेलिंग देख लीजिएगा, G U A R A N T double E, guarantee. उसके बाद ग्रैंड्यूअर, ग्रैंड्यूअर मतलब होता है क्या होता है? ग्रैंड्यूअर मतलब शान है, किसी का शान रहता, वैभव, शान वैभव, इसका मतलब होता है ग्रैंडियर मतलब। उसके बाद गवर्नमेंट, अब देखिए गवर्नमेंट का ऑप्शन मतलब स्पेलिंग सही लग रहा है आपको, G O V E R M E N T, इसमें देखिए यहाँ पे एन होता है, G O V E R N, तब एम ई एन टी होता है गवर्नमेंट यानी सरकार। तो यहाँ पे एन नहीं दिया हुआ, देखिए यहाँ पे एन है नहीं है, तो इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया गवर्नमेंट। गवर्नमेंट का ऐसा स्पेलिंग नहीं होगा, इसमें एन छुटा था इसलिए हमको गलत वर्ड चूज करना था, रॉन्गली वर्ड चूज करना था, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया। बाकी ये तीनों सही है। ग्लैमरस का स्पेलिंग देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, glamorous G L A M O R U S glamorous. Guarantee का भी स्पेलिंग देख लीजिएगा, ग्रैंडियर का भी देख लीजिएगा, ये सब भी आएगा स्पेल्ड वर्ड में, जो इनके अलावा जो वर्ड है सबको देख लीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है कि ही इज़ ए डॉक्टर, जो एक डॉक्टर है वह who is a specialist in skin disease, जो चमड़ा, स्किन मतलब चमड़ा, स्किन मतलब क्या होता है, चमड़ा, जो चमड़े से संबंधित जो डॉक्टर होते हैं, स्पेशलिस्ट होते हैं, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट, इसको अभी बताए हृदय विशेषज्ञ, फिजिशियन डॉक्टर, फिजियोलॉजिस्ट, साइकोलॉजिस्ट यानी कि मनोवैज्ञानिक। तो एक ही बच गया डर्मेटोलॉजिस्ट, डर्मेटोलॉजिस्ट, डर्मेटोलॉजिस्ट यानी कि डर्मेटोलॉजिस्ट मतलब होता है चमड़ा से संबंधित जो विशेषज्ञ होते हैं, स्पेशलिस्ट, उसे डर्मेटोलॉजिस्ट कहा जाता है। इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट आ गया कमेंट बॉक्स, ठीक है, इसका आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, इतना तो हम बता दिए। अब इसका आंसर को कमेंट बॉक्स में बहुत ही आसान है, सिनोनिम बताना, सिनोनिम यानी कि समान अर्थ वाले शब्द को बताना है। रिलीज, रिलीज किसी को ना रिलीज कर दिया, तो इसका जो सिनोनिम इसी रिलीज का जो अर्थ है उसी सेम अर्थ वाले शब्द कौन से है, होल्ड, फ्री, कैप्चर, कीप, कौन सा आंसर होगा इसका रिलीज का सिनोनिम आपको बताना है, आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। हम देखते हैं कौन सा एक ऑप्शन मतलब आंसर देते हैं। तो फ्रेंड्स आज का क्वेश्चन बस यहीं तक था, सारे क्वेश्चन को हम बता दिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा मेरा यूट्यूब चैनल crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, धन्यवाद। आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।